प्रश्न नंबर इकतालीस, भारत का प्रथम तेल शोधन संयंत्र कहाँ स्थित है? इस प्रश्न का उत्तर होगा भारत का प्रथम तेल शोधन संयंत्र डिगबोई असम में स्थित है। बयालीस नंबर प्रश्न, कलिंग पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? इसका उत्तर होगा कलिंग पुरस्कार विज्ञान के क्षेत्र में दिया जाता है। प्रश्न नंबर तैंतालीस, हैदराबाद में चार मीनार का निर्माण किसने करवाया था? इसका उत्तर होगा हैदराबाद में चार मीनार का निर्माण सन पंद्रह सौ इक्यानवे में सुल्तान मोहम्मद कुली कुतुब शाह ने करवाया था। चौवालीस नंबर प्रश्न, योजना आयोग का अध्यक्ष कौन होता है? इसका उत्तर होगा योजना आयोग का अध्यक्ष प्रधानमंत्री होता है। पैंतालीस नंबर प्रश्न, आईने अकबरी का लेखक कौन था? इसका उत्तर होगा आईने अकबरी का लेखक अबुल फजल था। छियालीस नंबर प्रश्न, होपमैन कप किस खेल से संबंधित है? इस प्रश्न का उत्तर होगा होपमैन कप टेनिस खेल से संबंधित है। सैंतालीस नंबर प्रश्न, देशबंधु के नाम से किसे जाना जाता है? इसका उत्तर होगा देशबंधु के नाम से चितरंजन दास को जाना जाता है। अड़तालीस नंबर प्रश्न, भारत की सबसे पहली फिल्म कौन सी है? इसका उत्तर होगा भारत की सबसे पहली फिल्म राजा हरिश्चंद्र है। उनचास नंबर प्रश्न, मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी को क्या कहा जाता है? इस प्रश्न का उत्तर होगा मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी को स्टेपिज कहा जाता है। पचास नंबर प्रश्न, कांग्रेस द्वारा पूर्ण स्वाधीनता का प्रस्ताव कब और कहाँ पारित किया गया था? इसका उत्तर होगा कांग्रेस द्वारा पूर्ण स्वाधीनता का प्रस्ताव उन्नीस सौ उनतीस को लाहौर अधिवेशन में पारित किया गया था। इक्यावन नंबर प्रश्न, श्वेत क्रांति का संबंध किससे है? इसका उत्तर होगा श्वेत क्रांति का संबंध दूध से है। बावन नंबर प्रश्न, भारत का सबसे पुराना चालू रेल इंजन कौन सा है? इसका उत्तर होगा भारत का सबसे पुराना चालू रेल इंजन फेरी क्वीन है। तिरपन नंबर प्रश्न, भारत में आपातकाल की घोषणा प्रथम बार कब किया गया था? इसका उत्तर होगा भारत में आपातकाल की घोषणा प्रथम बार 26 अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ को किया गया था। चौवन नंबर प्रश्न, मानव शरीर में कितनी पेशियां होती है? इस प्रश्न का उत्तर होगा मानव शरीर में छह सौ उनतालीस पेशियां होती है।
पचपन नंबर प्रश्न, लाल रक्त कणिका आरबीसी का जीवन कितना होता है? इसका उत्तर होगा लाल रक्त कणिका आरबीसी का जीवन 120 दिन का होता है। छप्पन नंबर प्रश्न, लोहे को जंग लगने से बचाने के लिए जस्ते की परत चढ़ाने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? इसका उत्तर होगा लोहे को जंग लगने से बचाने के लिए जस्ते की परत चढ़ाने की प्रक्रिया को जस्तीकरण, गैल्वनीकरण या गैल्वेनाइजेशन कहा जाता है। प्रश्न नंबर सत्तावन, भाषा के आधार पर बनने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा है? इसका उत्तर होगा भाषा के आधार पर बनने वाला भारत का पहला राज्य आंध्र प्रदेश है। अट्ठावन नंबर प्रश्न, भारत पर हमला करने वाला प्रथम मुस्लिम आक्रमणकारी कौन था? इसका उत्तर होगा भारत पर हमला करने वाला प्रथम मुस्लिम आक्रमणकारी मोहम्मद बिन कासिम था और मोहम्मद बिन कासिम ने 1712 ईस्वी में भारत पर प्रथम बार आक्रमण किया था। उनसठ नंबर प्रश्न, चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल में भारत कौन आया था? इसका उत्तर होगा चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल में भारत मेगास्थनीज आया था। साठ नंबर प्रश्न, श्रीलंका का पुराना नाम क्या है? दोस्तों श्रीलंका का पुराना नाम सिलोन है। इकसठ नंबर प्रश्न, विटामिन की खोज किसने की थी? दोस्तों विटामिन की खोज फंक ने की थी। बासठ नंबर प्रश्न, स्टेनलेस स्टील किसकी मिश्र धातु है? इसका उत्तर होगा स्टेनलेस स्टील लोहा, क्रोमियम और निकल की मिश्र धातु है। तिरसठ नंबर प्रश्न, कांस्य किसकी मिश्र धातु है? इसका उत्तर होगा कांस्य कॉपर और टीन की मिश्र धातु है। चौंसठ नंबर प्रश्न, स्वामी विवेकानंद ने शिकागो में हुए विश्व धर्म सम्मेलन को कब संबोधित किया था? इसका उत्तर होगा स्वामी विवेकानंद ने शिकागो में हुए विश्व धर्म सम्मेलन को सन अठारह सौ तिरानवे में संबोधित किया था। पैंसठ नंबर प्रश्न, पृथ्वी पर उत्तरी गोलार्ध में सबसे बड़ा दिन कब होता है? इसका उत्तर होगा पृथ्वी पर उत्तरी गोलार्ध में सबसे बड़ा दिन 21 जून को होता है। छियासठ नंबर प्रश्न, साइमन कमीशन भारत में कब आया था? इसका उत्तर होगा साइमन कमीशन 3 फरवरी 1928 को भारत में आया था।
सड़सठ नंबर प्रश्न, सुभाष चंद्र बोस के त्याग पत्र देने के बाद किसे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष चुना गया था? इसका उत्तर होगा सुभाष चंद्र बोस के त्याग पत्र देने के बाद डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष चुना गया था। अड़सठ नंबर प्रश्न, भारत के दूसरे राष्ट्रपति कौन थे? इसका उत्तर होगा भारत के दूसरे राष्ट्रपति सर्वपल्ली राधाकृष्णन थे। उनहत्तर नंबर प्रश्न 1940 में मुस्लिम लीग के लाहौर अधिवेशन के अध्यक्ष कौन था? इसका उत्तर होगा 1940 में मुस्लिम लीग के लाहौर अधिवेशन का अध्यक्ष मोहम्मद अली जिन्ना था। सत्तर नंबर प्रश्न, वर्ष 1928 में हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना कहाँ हुई थी? इसका उत्तर होगा वर्ष 1928 में हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना दिल्ली में हुई थी। इकहत्तर नंबर प्रश्न, वर्ष 1919 में अखिल भारतीय खिलाफत सम्मेलन का अध्यक्ष किसे चुना गया था? इसका उत्तर होगा वर्ष 1919 में अखिल भारतीय खिलाफत सम्मेलन का अध्यक्ष महात्मा गांधी को चुना गया था। बहत्तर नंबर प्रश्न, सन 1905 में बनारस अधिवेशन में कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? इसका उत्तर होगा सन 1905 में बनारस अधिवेशन में कांग्रेस के अध्यक्ष गोपाल कृष्ण गोखले थे। तिहत्तर नंबर प्रश्न, लाल कुर्ती दल क्यों संगठित किया गया था? इसका उत्तर होगा लाल कुर्ती दल अंग्रेजों को निकालने के लिए संगठित किया गया था। चौहत्तर नंबर प्रश्न, लाल कुर्ती दल की स्थापना किसने की थी? इसका उत्तर होगा लाल कुर्ती दल की स्थापना खान अब्दुल गफ्फार ने किया था। पिछहत्तर नंबर प्रश्न, मुस्लिम लीग ने पाकिस्तान दिवस कब मनाया था? इसका उत्तर होगा 23 मार्च 1940 को मुस्लिम लीग ने पाकिस्तान दिवस मनाया था। छिहत्तर नंबर प्रश्न, माउंटबेटन योजना किसका आधार बना? इसका उत्तर होगा माउंटबेटन योजना भारत के विभाजन का आधार बना। सेवेंटी सेवन नंबर प्रश्न, भारतीयों को वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस में सार्वभौम सत्ता सौंपने की योजना को किस नाम से जाना गया? इसका उत्तर होगा भारतीयों को वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस में सार्वभौम सत्ता सौंपने की योजना को माउंटबेटन योजना के नाम से जाना गया। अठहत्तर नंबर प्रश्न, महात्मा गांधी को सर्वप्रथम राष्ट्रपिता किसने कहा था? इसका उत्तर होगा महात्मा गांधी को सर्वप्रथम राष्ट्रपिता सुभाष चंद्र बोस ने कहा था। उनासी नंबर प्रश्न, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम विभाजन कब हुआ था? इसका उत्तर होगा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम विभाजन सन 1907 में हुआ था। अस्सी नंबर प्रश्न, महाराष्ट्र में गणपति पर्व की शुरुआत किसने की थी? इसका उत्तर होगा महाराष्ट्र में गणपति पर्व की शुरुआत लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक ने किया था।